जय श्री राम प्यारे भक्तों, चाहे कोई भी इच्छा हो, रात को सोते समय बस ऐसी कल्पना करो और सुबह चमत्कार देखो। देखो प्यारे भक्तों, अब आप सोचेंगे ऐसा कैसे संभव है कि खाली कल्पना मात्र से आपकी इच्छा पूरी होगी और वो भी सुबह। परमात्मा के लिए कुछ भी असंभव नहीं है। सबसे पहली बात तो ये आप अपने दिमाग में बिठा लीजिए। अगर आपकी आस्था, विश्वास, श्रद्धा पूर्ण है तो एक पल में सोचने मात्र से ही आपको सब कुछ मिल जाएगा, चाहे चाहे फिर आप कुछ भी प्राप्त करना चाहते हो। देखो, कोई भी भगवान से आप प्रार्थना करते हो, मन से करते हो या बोलकर करते हो, तो अगर आप हजार शब्द मन में बोलते हो या वाणी से बोलते हो तो हजार शब्दों का जो फल मिलता है ना, वो केवल एक तस्वीर की अगर आप कल्पना करते हो तो उससे खाली एक तस्वीर की कल्पना करने से ही आपको हजार शब्दों की प्रार्थना के बराबर फल मिलता है। लेकिन आपको पूर्ण विश्वास रखना है और आस्था रखनी है कि हाँ, ये मेरा काम बिल्कुल बनेगा, क्योंकि जिस शक्ति को आपको बताना है, जिस शक्ति तक वो आवाज़ पहुंचानी है, जिस शक्ति तक वो कल्पना की तस्वीर पहुंचानी है, वो शक्ति आपके भीतर ही है। उसी को अवचेतन मन कहा जाता है, उसी को परमात्मा, ईश्वर, वाहे वाहेगुरु, अल्लाह, अनेक नामों से उसी शक्ति को पुकारा जाता है। तो मान लो आपकी कोई भी इच्छा है, तो उस इच्छा को आप चाहते हैं कि वो इच्छा पूरी हो जाए। मान लो आप चाहते हो कि मेरी सरकारी नौकरी लग जाए, आप टीचर बनना चाहते हो, तो रात को जब आप बिस्तर पर सोने जाएं तो लेट के जब लेट जाएं और आपको ये लगे कि अब मेरे को और कुछ नहीं करना, फ़ोन वगैरह दूर रख दें, तो आपको कल्पना करनी है कि मैं टीचर बन चुका हूँ या बन चुकी हूँ और मैं स्कूल में या कॉलेज में जिस भी लेवल के टीचर की आप कल्पना की तस्वीर बनाएंगे, मैं स्कूल में जाकर बच्चों को पढ़ा रहा हूँ या पढ़ा रही हूँ और मैं प्रतिदिन सुबह टाइम पर उठता हूँ, उठ करके स्कूल जाता हूँ और बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, ब्लैक बोर्ड पे लिख रहा हूँ या चैप्टर समझा रहा हूँ। ये आप अपनी कल्पना में मतलब भर लें बिल्कुल अपने अंदर एक तस्वीर ऐसे देखते रहें, तो उससे क्या होगा कि वो जो तस्वीर आप बना रहे हैं वो आपके बोली हुई प्रार्थना के हजार शब्दों के बराबर एक तस्वीर काम करेगी। जैसे ही वो पूरा ढांचा, क्योंकि जो हमारा अवचेतन मन होता है, अंदर जो परमात्मा की शक्ति है वो जो उसी बात को सच मानती है जो तस्वीर उसको दिखाई देती है जल्दी। वैसे तो शब्दों की प्रार्थना भी का भी असर होता है उसके ऊपर, क्योंकि उस तक जो आवाज़ पहुंचेगी वैसा ही रिएक्ट करेगा वो। आप तस्वीर देखते हैं, उस तस्वीर को वो तुरंत स्वीकार करता, स्वीकार करते ही उसके अनुसार आपको बनाना बनाने लग जाएगा, यानी आपकी इच्छा को पूरी करने लग जाएगा।
ये तो बात आपने आम ज़िंदगी में भी देखी होगी कि एक तो कहानी हो, एक आप किसी चीज़ को जैसे टीवी में देखते हो प्रैक्टिकली, तो उसको वह आपके दिमाग में जल्दी जाती है। ऐसे ही आप अपनी कल्पना में अपनी किसी भी इच्छा की तस्वीर को साकार होते हुए देखोगे तो वो शीघ्र ही भगवान की शक्ति तक पहुंचते और पहुंचते ही वो साकार करना शुरू कर देते हैं। तो सुबह ही हो सकता है रात को ही सपन में या सुबह ही आपको कोई ऐसा संकेत नजर आए कि आपकी ये इच्छा अवश्य पूरी होगी। जब तक इच्छा पूरी ना हो प्रतिदिन आप ये काल्पनिक तस्वीर बनाएं और बनाते बनाते सो जाएं, क्योंकि आप तो सो जाते हो, यानी कि चेतन मन सो जाएगा। अब चेतन मन पूरी रात जगता है और वो पता नहीं कब वो तस्वीर उसके पास पहुंच जाएगी रात को ही, क्योंकि पूरी रात जब वो तो जगता है और आप वो सोचते सोचते सो गए। कई बार आपने देखा भी होगा कि आप कोई बुरी घटना के बारे में सोच के सो जाते हो तो स्वप्न ख-, गंदे आते हैं, आपको डर लगता है। ऐसे अच्छा सोच के सोना, अपनी, अपनी इच्छा के बारे में कल्पना की एक तस्वीर बनानी है, फिर देखें चमत्कार, सुबह ही संकेत मिलेगा आपको। और ये अगर आप पूर्ण विश्वास से करते हो तो ये सौ परसेंट बात सही है, इसमें एक परसेंट भी संशय नहीं है। आप ऐसा करें और अपनी हर इच्छा को पूरा करें। और अगर आप हमारे Facebook page को फॉलो करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। बहुत ही जल्द मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए आप अपनी कल्प-, काल्पनिक तस्वीर बनाएं और अपनी हर इच्छा को पूरा करें। जय श्री राम।